सो गाइज नहीं वीडियो लेके आचुका हूँ परिचाय का दो इंड है तो लाज तक देखना कुछ इस पेसली बनाया होगा है ना एंड चले पेनो तो प्लीज सबस्क्राइब कर देना यार बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है चार मेलन के बहुत ज़्यादा क्लोजे एंड एक एक लाइक अभी से गर दो क्यूकि वीडियो बहुत मस्त है पिछले वीडियो में हम ने देखा कि राहूल का चाचा ही पैसों के लिए राहूल के माबाप को मार देता है राहूल को भी तक ये नहीं पता था लेकिन जब पता चलेगा तो क्या होगा और पिछले पार्ट में राहूल को दो चार गुंडों ने पिना मतलब का धो दिया जब आदी को ये पता चलेगा तो उन गुंडों का क्या होगा अगले दिन आदी जैसे इसकूल आता है ना उसे सेजल न जलाती है और ना तो राहूल वो बहुत रिपीट करता है राहूल का लेकिन राहूल नहीं आता तब वो आखरी में वहाँ से निकल जाता है राहूल को ढूंडने क्योंकि उसके मन में उसको पता चल चुका था फुछ तो गड़बड है ममी पापा जब आप लोग थे तो मुझ पे कोई हाथ भी नहीं उठाता था अभी देखो लोग मार के जा रहे है और चाचा चाचा तो मेरी चुनता तक नहीं करते क्या सोच के आपने पूरी प्रोपर्टी उनको दे दी ममी पापा हाँ हाँ मैं हाँ मरता रहता हूँ आप लोग छोड़के चले गए अरे देखो पापा उसको पढ़ाना लिखाना बेकार है घर के काम काच करवाओ यार अरे ये लड़की कौन है एए इधर सुन जरा हाँ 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 तुझी को बोल रहा है इधर क्या देख रही है इधर हाँ क्या काम है बोल लड़की सिधी पॉइंट पे आती है लड़की हूँ तो हलके में मत लियो सेर नी हूँ नोच डालूँगी अच्छा सेर तुमे को पसंद है और सायद तू भी बता अपनी आइटम बनेगे पीटा बनेगी क्या होता है तुझे पसंद है मतलब बन गई समझा क्या अबे बुड़े तू अपनी और अपने बेटे की आउकाद देखने पहले अबे किस बात कि इतनी चर्पी है पे इस लड़की में साली मारूगा तो एक बर में मर जाएगी छिपकली कहीं की ज्यादा बोलियो मत मेरे सामने और आउकाद की बात तो करियो मत तेरी ऐसी सौ खड़ी कर दूँगा एक सेकिंड में अबे लड़की को पैसे में इजट देना शूख लेगा रुक साली रुक है आद का जब रात तुने मुझ बे रुक साली क्या समझती अपने आपको हाँ ये देख रही है सीधा भेजे में डालूगा हाँ ठीक कहा ठपड कैसे मारा बे साली तुने आदी को आने दो वही ओकाद बताएगा तुमें ठीक है संसामिन पर वेट करूँगा मैं अकेला लेके आजाना अपनी आदी को अपनी आदी हिजड़े को ही लेके आएगी साली मैं एक दिन मर जाओंगा मैं ऐसे ही घुड़ घुड़ के अरे आदी तु यहां राहुल तु पागल है मैं तुझे कहां कहां नहीं ढूल रहा यार और तु यहां बैठा हुआ है मुझे डर लग रहा तो तिरे साथ कुछ हो ना गया हो बता नहीं सकता मुझे एक बार भी तु हां क्या करूंगा बता के अज तु मेरी लाइफ में दोस्त बन क्या है कल चला जाएगा नहीं बताने वाले आकरी सास तक तेरा दोस्त तु बेर रुख जा जा कहा रहा है सुन जब तक यह सासे चलेगी ना तब तक मेरा साथ तेरे साथ होगा मेरे दोस्त मेरा कोई मत छोड़ना सब चले गए यह तू रोता क्यों है हाँ मेरा दोस्त है रोया मत कर बोल क्या हुआ है मैं करूंगा हिल्प यहां केले बैठने से नहीं होता दोस्त को बताया कर ठीक है न तूटा तूटा एक परिंदा ऐसे तूटा के फिर जुड़ना पाया लूटा लूटा किसने उसको ऐसे लूटा के फिर उड़ना पाया तुझे हाथ लगाया और तूने मुझे पताया भी नहीं आज के बाद अगर किसी ने चुआ भी तो पहला कौल मुझे लगना चाहिए आज चल काड़ी में पैट सारी हटियां तोड़ू माज उनकी के अल्ला के बंदे हसते अल्ला के बंदे मेरे दोस्त को हांत लगाएगा तू हाँ अब बोलना उस दिन तो बहुत चोड में बात कर रहे थे अब क्या हुआ फट गई तू नहीं होता तो पता नहीं मेरा क्या होता ये क्या कोई भी हात लगाए मुझे जरूर बताना तू है मेरा दोस्त जगरी वाला दोस्त जरूर बताऊंगा अब चले स्कूल अभी पैंडेमिक चल रहा है तो सबको एक्स्ट्रा इंकम करना है अपने डेली लाइप के खर्च के लिए तो मैं आपको एक कमाल का साइट के बारे में बताना चाता हूँ जिसका नाम है मार्स बेट मार्स बेट पे सिंगल गेमज पेट लगा के आप डेली के 1000 से 2000 अंकर सकते हो कली मैंने 300 लगा के अठारा सो रुपए जीते हैं इससे इसलिए बता रहा हूँ आप भी जीता कते हो नीचर पीट में मार्स बेट का लिंक दिया हुआ है और इस्टर करो करने के बाद आपको फिर्स दिपोजिट पे 20% कैस बेक मिलेगा तो वेट किस चीज़ का कर रहे हो जो मार्स बेट से पैसे कमा और हाँ जीतने के बाद अपने दोस्तों के बता रहा ताकि वो भी डेली के हजार दोजार कमा ले क्या होगा जब दोनों स्कूल जाएंगे और सेजल उन्हें बताएगी कि राहुल के भाई जीतने उसे छेड़ा है तब क्या करेगा हमारा आदी चल बाई जल्दी आज तो बहुत लेट हो गया है सुनने को मिलेगा अरे ये क्या सेजल तो बाहर खड़ी है सेजल क्या हुआ आदी हो मेरे साथ क्या हुआ तुम्हारे साथ मन के मेरे ये भरम कच्चे मेरे ये करम लेकर चले है कहां मैं को जानो ना तुम्हें समाया तेरे पीजे जनाया तेरा भी मेरे के साथ तुम्हें भी किया तुम्हें पता है सेजल वो कहां मिलेगा हो पता है चलो मेरे साथ मुझे नहीं पसंद की मेरे अपनों को कोई छेड़े तुझे कोई हाथ लगाएगा राहूल तो उसका हाथ तोड़ूंगा और तुझे किसी ने छुआ ना सेजल गता हूँ आदी छोड़ना मत साले को उसकी भी बहन होती तो क्या ऐसा करता हूँ हाँ मैं लगता है तुमें चुप बैठोंगा देख साले को बताता हूँ चलो से चल काड़ी में बैठो और बताओं मिलेगा कहां साला वो सुनो अपना ध्यान रखना और जो भी होगा में को कॉल करके याद से बता देना अच्छे से जाओ तुझे हाथ कैसे लगाया साले ने बंदी है तु मेरी आलोव यू नहीं बोला है लेकिन फिर भी तु मेरी बंदी है यहीं है न वो संसाइन पर बैठा है साला ओ बेटा ओ ये घर कैसा लग रहा है बता चरा नए नए घर खरीदे जा रहा हूँ मैं बाद में काम आएगा मेरे पेटे के लिए हाँ चाचा फिर जीत बैयागों कभी दिक्कत नहीं होगा पैसो की हाँ वहीं तो अरे तुने इसको हाथ लगाया और यहाँ अकेला खड़ा है मरने की तैयारी करके आया है क्या यह तेरी बंदी है ना मुझे पसंद आ गई है और यह आज से मेरी बंदी है यह मैं समझा नहीं रहा यह मैं बता रहा हूँ क्या समझा यह थोड़ा पागल बागल है क्या खसकेल जैसा क्यूं बात कर रहा है साला जो मैंने बोल दिया वो होके रहेगा वरना अज थबड़ मारा है कल कुछ और मार लूँगा सालिब बोला कैसे बैसे हाँ तेरी मा किया सालिब किस से पंगा ले रहा है तुझे बता रही है मेरे उपर हाथ चोड़ा है रोएगा एक दिन सुनता चा अरे उस चूतिय की बात मत सुन तुम मेरे साधा से जल चल पापा पापा जो लड़की को हमने एक थपड मारा था ना उसका बोईफरेड आके मुझे मार के गया है पापा उसने मुझे मारा है मैं नहीं छोड़ूंगा पापा पिटा एक लाख रुपए काउंट में दे रहा हूँ जो गुंडे पुक कर लो और साले को उसकी उकात बताना तुझे हाथ लगाया जीत को हाथ लगाया हाँ भाईया आप ठीक तो हो ना आपको ज़्यादा चोड़ तो नहीं लगी ना ए तु अपने रूम में जाना साले छोड़ो मैं ही चूत्याओं जो इतकी फिकर करता हूँ यह फिकर के लाइक है ही नहीं और मुझे आदी को बताना चाहिए कि ये लोग उनको मारने का प्लान कर रहे है आदी और सेजल को कल स्कूल नहीं आना चाहिए हाँ रहूल भोल भाई जिसको तुने मारा यानि जिसने सेजल को छेड़ा वो मेरे चाचा का लड़का है और वो लोग तुम्हें मारने का प्लान कर रहे है कल कुछ भी हो जाए हाँ चोड़ता हूँ इस्कूल मत आना तेरा भाई है साला तू कितना अलग और वो कितना अलग है फीक है मैं देखता हूँ कल स्कूल आना है की नहीं हाँ कुछ भी करके मत ही आना यार आदी को नहीं पदा था आगे क्या होने वाला था वो बिना सुचे अगले दिन स्कूल के लिए निकल जाता है और इधर जीत पूरी तयारी के साथ होता है और है साले आने दो इनको बताते हैं गोलिया चलाओ अबे साइड से निकाल ले एकोसिस ने रुखना बे कल मार के गया था आज भाग क्यू रहा है अब क्या चाहिए देखो तुने इसको छेड़ा मैंने तेरा मूँ तोड़ दिया और ये अब गुंडे ले के क्यूं आया है तुहा तुने जिसका मूँ तोड़ा वो अलपाइन का सबसे बड़ा कुंडा है क्या समझा तू चो तू अभी कर रहा है न वो मैं भी कर सकता था पैसे मेरे बेबी है सौ गुंडे खरीद के तुझे गोली मरवा सकता था लेकिन मैं सेर हूँ अकेला काफी हूँ बे आज तक मेरे बाप ने मुझे हाथ नहीं लगाया तूने कैसे हाथ लगाया बे हर किसी के मरने का दिन आता है आज तेरा दिन है आज के बाद कुछ नहीं करेगा यह प्लीज इसे छोड़ दो ए राहूर क्या कुछ नहीं करूंगा हाँ यह सेजल के उपर फिर से नज़र डालेगा नलो फिर से मुझ तोड़ूंगा इसका तू बोल रहा है छोड़ दो तुझे कुछ मस्त बात बताऊ तेरे माबाप को मैंने और मेरे बाप ने मारा रास्साले यह क्या बोल रहो भाई आप अरे तेरा बाप चला रहा था मेरे सामने मत मारो जीना है हमें कुछ ते जैसा मारा रास्साले को बहुत पैसा था लेकिन हमें नहीं देता था मुझे लगता था मेरे माबाप एकसिडेंट में मरे सालो तुमने मारा है मेरे माबाप को मैं बता रहा हूँ आज मार दे मुझे भी वरना बच गया न तो भाई भाई नहीं रहेगा तू तुने राहुल के माबाप को मारा है सेजल को छेडा है तेरी मौत तो पकी है साले मुझे मारने वाला अज तक पैदा ही नहीं हुआ अरे भागो औरे पुलिस आ रहा है सीन उदागा सब लोग निकलो यहां से रुख ना रुख भाग क्यों रहा है साले रुख जा आज याद रखना सब को कुष्टे की मौत मारूँगा मेरे माबाप का बदला लूँगा सर आप लोग आगए सही टाइम पे वरना ये गुंडे तो हमें मारी देते आपका दिल से सुक्रिया और दिल से सल्यूट है सर रखो बाइज जब चाप खर जाओं ये गुंडे बहुत खतरनाक है हम लोग चलते हैं अपना थ्यान रखना आदी तैयारी कर ले अब मैं लूँगा उपने माबाप का बदला मैं नहीं रुकने वाला हूँ तेरे माबाप को छुआ यानि मेरे माबाप को हाथ लगाया मैं तेरे साथ हू रहूल चल अब लड़ाई आर्या पार की होने वाले थी इन्होंने भी तैयारी कर ली थी लड़ाई की देखते हैं होता है क्या यहीं आसपास मेरे ममी पापा को मारा था यहीं से साला ने गन खरी दी होगी एई गन ले रहा हूँ यहां से गन्स लेके वो सीधा निकल जाते हैं अपनों का बदला लेने के लिए बैठा किनी दूर मैं हो के मजबूर मैं रबा तेरी किता दी साजावा किसी को नहीं चोड़ूगा मेरे माबाब को मारा है साले चाचा कहां छुपके बैठा है हिम्मत है तो बाहर आना हाँ हिम्मत है तो बाहर यहाँ है बाबा मेरे माबाबने तुम लोगों को क्या पिकाड़ा था खाताम हो गए नेरे सब मिकनला पाहर साले दोगले चाचा ले क्या कर लेगा बोल ये ले साले दोगले चाचा पकड़ो देरे उनको भागना नहीं चाहिए साला देखो भागने की कोसिस कर रहे पकड़ो उनको चाचा रुग जाओ जड़ा तेज बनने की कोसिस ना करो मैं गोली वोली मार दूँगा मैं पहचानता वहचानता नहीं हूँ आपको एरे मैं तेरा चाचा हूँ पिटा और मैं तेरा बाप साले दोगले इनका ध्यान रखो मैं उसको ढूंडता हूं साला साले यहां चुपके बैटा है क्या सुषता है बच जाएगा ज्यादा गन की चला की मत दिखा तूसे ज्यादा चला रखिये साले रुख जाओ अपने आपको हमारे वाले सौब दे वरना सारी गोली डाल दूँगा चुप चाप चल मिने साथ अपने भाग के साथ ऐसा का छोटे अभी किया कहा है करके दिखाता हूं चल एक बात बताओ मेरे माबापने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था तुम्हें जो चाहिए था जितना मांगा सब दिया पापा मम्मी ने फिर भी तुमने उन्हें मार दिया फैर छोड़ो एक बार मेरे बार तो सोच लेते मे मैं तरह भाई हो यार पापा को भी छोड़ दे प्लीज छोड़ना मत सालो को राहूल यह इसी के लायक है इसकी माबेहन होती हम छेड़ते या हम मारते ना तो पना चलता इसे मेरे मम्मी पापा जब तड़ब रहते तुम्हें तो दया नहीं आया था ना मुझे क्यों हाँ बहुत लोग जाने लगेंगे लेगिन जो लोग बचे है इस वस दा वेडियो प्लीज एक लाइक कर देना यार इससे थोड़ा सा मोटिवेशन एंड फोड़ा सा वीडियो पर रीच मिलेगा एक कमेंट कर देना जो भी मन करता है वो कमेंट करो कोई रोक टोक नहीं ले जल्दी जाओ रेडिस्टर करो एंड चल चार मिलें के बहुत लूज है प्लीज सब्सक्राइब कर दो एंड इस्लाइड लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है प्लीज इस्लाइड आम का लिंक पे क्लिक करके में को फॉलो कर लो बहुत दिनों से बोल रहा हूं बहुत लोग बलो नहीं करके रखें प्लीज गाइस कर लोग बहुत अच्छा लगेगा दिन से अगर आप लोग करते तो प्लीज कर देना और अभी तक आपने मार्स बेट पे रेजिस्टर नहीं किया नेचे कमेंट पे लिंक दिया हुआ है जल्दी जाओ रेजिस्टर करो और खे झालो